सवाल उन्हीं से होगा जो मरकज़ में इक़्तिदार में हैं, सवाल उन्हीं से होगा जो रूलिंग पार्टी से हैं और सवाल उन्हीं से होगा जिनका जम्मू कश्मीर में सिक्का भी चल रहा है।
कमर्शियल की बात करें तो आप उनको डिमोलिश कीजिए, लेकिन घर तो घर ही होता है, चाहे वो गरीब का हो चाहे अमीर का हो।
महकमा जंगलात की तरफ से पाबंदी और जो भेड़ बकरी वाले लोग हैं, जो गरीब लोग हैं, जो माल मवेशी लेके अपना गुजर बसर जो है वो करते हैं, आज वो काचराई ज़मीन के ऊपर नहीं जा पाएंगे इस पाबंदी के बाद। आज वो सरकारी ज़मीन के ऊपर अपने भैंसों को नहीं चरा पाएंगे, तो वो गरीब जाएंगे कहाँ जिनका गुजारा ही इसी ज़मीन के ऊपर होता है। बात करें तो जम्मू कश्मीर के कुछ कम्युनिटीज़ की तरफ से तनकीद भी देखने को मिल रही थी, तो क्या इस सफ़र में डर नहीं लगा?
देखिए, कभी जब भी इलेक्शन होंगे, जब भी इलेक्शन का बिगुल बजेगा और भारतीय जनता पार्टी के लोग इस बार 50 प्लस करके सरकार बनाएंगे और चीफ मिनिस्टर भारतीय जनता पार्टी का।
आप मानते हैं? सवाल उन्हीं से होगा जो मरकज़ में इक़्तिदार में हैं, सवाल उन्हीं से होगा जो रूलिंग पार्टी से हैं और सवाल उन्हीं से होगा जिनका जम्मू कश्मीर में सिक्का भी चल रहा है। मेरी मुराद है जम्मू कश्मीर में हालिया दिनों में जो लोगों की तरफ से तनकीद की जा रही है उस सब पे जो है हम बात करेंगे। और हमारे साथ आज मेहमान हैं एडवोकेट Vibodh Gupta साहब, जो फार्मर एमएलसी और भारतीय जनता पार्टी के जनरल सेक्रेटरी भी हैं। इनसे जानेंगे कि जम्मू कश्मीर में सरकारी अराजी को लेके, लोगों की परेशानियों को लेके भारतीय जनता पार्टी के लीडरान का क्या एजेंडा है, बीजेपी किस हद तक देख रही है कि जम्मू कश्मीर के लोगों को परेशानियों से किस तरह से निकाला जाएगा। वहीं अब नया एक फरमान जारी हुआ है जिसमें नंबरदार चौकीदार को भी लेके लोग परेशान हैं, इनके लीडरान भी जो हैं वो अब दफ्तरों के चक्कर लगा रहे हैं। Vibodh साहब, वक्त देने के लिए बहुत शुक्रिया। जम्मू कश्मीर में 370 मनसूख होने के बाद ये कहा था कि जम्मू कश्मीर के लोगों को हकूक मिलेंगे, लेकिन सरकारी अराजी को लेकर लोग परेशान हैं और तनकीद भारतीय जनता पार्टी के लीडरान के ऊपर की जा रही है कि वो लीडर खामोश क्यों हैं।
धन्यवाद, बहुत अहम सवाल है और आज इस सवाल का जवाब जनता को ना मिले तो वो भी ज़्यादती है। मैं भारतीय जनता पार्टी का महामंत्री हूँ, सरकार में नहीं हूँ, फिर भी कहीं ना कहीं जिम्मेवारी बनती है कि अगर आपने कोई सवाल पूछा है तो मैं उसका जवाब दूं। कल आपने भी सुना, माननीय उपराज्यपाल मनोज सिन्हा जी ने जो बोला कि किसी गरीब की ज़मीन को छेड़ा नहीं जाएगा, किसी गरीब के साथ ज़्यादती नहीं होगी, किसी आम व्यक्ति के साथ, आम परिवार के साथ, आम लोगों के साथ भी कोई ऐसी बात नहीं होगी। एक बात मैं आपको बताऊं, तीन सौ सत्तर और पैंतीस ए का लाभ, जो हम बार बार एक बात बोलते थे, जम्मू कश्मीर में गिने चुने 500 लोगों ने उसका लाभ लिया, चाहे वो नेशनल कॉन्फ्रेंस के हों, चाहे वो पीडीपी के हों, चाहे वो कांग्रेस के हों, चाहे बिग हाउसेस के हों, चाहे बिग ऑफिसर्स जो हैं, जो रिटायर हुए हैं वो हों, उन 500 लोगों ने जो है, या 1000 परिवार हो गया होगा जिन्होंने इसका लाभ लिया, ठीक है। तो 370 और 35 ए के चलते ये लोग ये मान के चलते थे कि ये हमारी जागीर है, ये स्टेट हमारी है, ये ज़मीन हमारी है। जहां दिल करता था वहां उनका बंगलो बनता था सरकारी ज़मीन के ऊपर, जहां दिल करता था सरकारी ज़मीन के ऊपर उनके सैरगाह बनती थी, उनके बिजनेस हब बनते थे, बड़े बड़े होटल्स उनके बन जाते थे, जहां दिल करता था। पूछने वाला कोई नहीं था। 370 और 35 ए लगा हुआ था, केंद्र बात नहीं कर सकता था, केंद्र के कानून नहीं चलते थे, उन्हीं के कानून चलते थे और उनका एक अंधा राज था। उस अंधे राज के अंदर उन्हें अंधाधुंध ज़मीनों को घेरा और 370 और 35 ए हटने के बाद वो सब वापस लिया जा रहा है। दर्द नहीं होना चाहिए उन लोगों को। आम जनता, अभी जो आप एक अच्छे रिपोर्टर हैं, आप बता सकते हैं कि रजौरी पुंछ में कोई आम आदमी को तंग किया गया हो अभी तक? नोटिस आए होंगे, कुछ हुआ होगा, ऐसा नहीं है, लेकिन अभी तक
एक सवाल फिर भी है, उन गरीबों के लिए नोटिस जा रहे हैं, ठीक है, सरकार ने वाज़ेह किया है, मरकज़ी सरकार की तरफ से भी, वज़ीर दाखिला की तरफ से भी वाज़ेह किया गया कि गरीब को छेड़ा नहीं जाएगा, लेकिन इससे पहले जंगलात में महकमा जंगलात की तरफ से पाबंदी और जो भेड़ बकरी वाले लोग हैं, जो गरीब लोग हैं, जो माल मवेशी लेके अपना गुजर बसर जो है वो करते हैं, आज वो काचराई ज़मीन के ऊपर नहीं जा पाएंगे इस पाबंदी के बाद। आज वो सरकारी ज़मीन के ऊपर अपने भैंसों को नहीं चरा पाएंगे, तो वो गरीब जाएंगे कहाँ, जिनका गुजारा ही इसी ज़मीन के ऊपर होता है?
देखिए, कभी अभी ऐसा हुआ कहाँ? सवाल ये पैदा होता है कि ये हम स्पेकुलेशंस कर रहे हैं, ये हम एक चर्चा कर रहे हैं, ये एक सरकार के खिलाफ हम ओपिनियन बनाने की कोशिश कर रहे हैं। ये अच्छी बात नहीं है। लोगों के अंदर कयास लाना, लोगों के अंदर डर पैदा करना, लोगों के अंदर भय पैदा करना, ये मीडिया हाउसेज का काम नहीं है। सवाल ये पैदा होता है, काचराई की अगर आपने बात की, काचराई में तो शुरू से, आज की बात नहीं है, काचराई में तो माल मवेशी जा सकता है ना, काचराई उन्हीं के लिए है। माल मवेशी पाबंदी कहीं नहीं है। कहाँ ही पाबंदी? यही तो मैं कह रहा हूँ।
तो नहीं होगी तो नहीं।
सवाल मैं आपसे ये कह रहा हूँ कि जब माननीय उपराज्यपाल साहब ने एक बात बोल दी, माननीय गृह मंत्री अमित शाह जी ने बात बोल दी, और उसके बाद अभी तक कोई ऐसी बात नहीं हुई है। काचराई होती ही माल मवेशी के लिए, चरने के लिए है। ये कहा जाता है कि काचराई में किसी के नाम वो अलाट नहीं हो सकती।
किसी की उस पर गिरदावरी नहीं हो सकती, किसी के ऊपर कब्जा हो भी तो वो नाजायज़ गिना जाता है, क्योंकि वो का चराई जो है गांव के अंदर गांव के लोगों के माल मवेशी के लिए होती है। और अगर माल मवेशियों के लिए अगर वो किसी से खाली करवाई जाए और वो माल मवेशी गांव के वहाँ अगर घास चरने के लिए जाए, इसमें बुरा भी कुछ नहीं है।
ऐसे सर ऐसे सर ऐसे बहुत सारे लोग हैं जिन्होंने गांव के अंदर भी सरकारी अराजी के ऊपर कब्जा किया गया हो, क्या वो भी कब्जा हटाया जाएगा?
नहीं, देखिए, सवाल ये पैदा होता है कि एक सिंपल सिंपल सी एक बात है कि मैं गांव के अंदर रहता हूँ और मैंने एक हज़ार का ज़मीन अपने अंदर आ, आ, मैंने कब्जे में की हुई है, तो अच्छी बात है क्या?
जो हजारों के कनाल से।
फिर सवाल सवाल सवाल, सवाल ये पैदा होता है कि अगर आज आप एक ओपिनियन पोल करवाएं, मैं आपसे ही कहता हूँ, एक ओपिनियन पोल करवाएं, नब्बे फीसदी लोग कहेंगे कि इन मगरमच्छों से, इन लैंड ग्रैबर्स से, इन इंक्रोचर्स से, इलीगल इंक्रोचर्स से, इन बिग हाउसेस से ज़मीनें वापस आनी चाहिए, क्योंकि ये लोग पचास साठ सत्तर साल आम लोगों के वोट लेते रहे और अपने घर बनाते रहे, अपने होटल बनाते रहे।
नहीं मैं कह रहा हूँ। लेकिन सर कमर्शियल की बात करें तो आप उनको डिमोलिश कीजिए, लेकिन घर तो घर ही होता है, चाहे वो गरीब का हो चाहे अमीर का हो।
नहीं, घर नहीं टूटना चाहिए। देखिए देखिए कुछ बातें जो हैं हम भी उसमें मुतफिक करते हैं कि हम किसी का घर क्यों तोड़ें, पहली बात। दूसरी बात, मैं जो आपसे बात कर रहा हूँ, मैं इसलिए आपसे ये बात कर रहा हूँ क्योंकि मैं भारतीय जनता पार्टी का महामंत्री हूँ और कहीं ना कहीं आप लोग ये कहते हो कि मैं दिल्ली में आपकी सरकार है, इसलिए जवाबदेही आपकी बनती है। लेकिन कुल मिलाकर ये बात तो चीफ सेक्रेटरी को करनी है, ये बात डिप्टी कमिश्नर को करनी है, ये बात डिपकॉम को करनी है। और बड़ी सख्ती के साथ एलजी साहब ने ये कह दिया है कि मेरे पास कोई ऐसी शिकायत नहीं आनी चाहिए कि किसी आम आदमी का घर गिराया गया है, आम आदमी का दुकान तोड़ी गई है, आम आदमी को नाजायज़ तंग किया गया है। ये एलजी साहब ने बोला।
सर अगर राजौरी की बात करें या जम्मू कश्मीर के मुख्तलिफ अज़ला की बात करें तो राजौरी के एक नया फरमान जारी हुआ जिसमें आपके बीजेपी के लीडरान भी हमने देखे, मजबूर देखे, लोगों को डेपुटेशन लेके जो है वो ज़िला के कमिश्नर के साथ मिल रहे हैं। हालिया दिनों में जो नंबरदार और चौकीदार को तब्दील किया जा रहा है, उन लोगों का कहना है कि हमें कोई नोटिफिकेशन नहीं दी जा रही है। सरकार फिर भी आप ही की है, सिक्का जम्मू कश्मीर में भी आप ही का है, लेकिन क्या इंतज़ामिया अब बीजेपी के लीडरान को मान भी नहीं रही है? क्या मजबूर हो चुके हैं लीडरान और उनकी गुजारिशात को भी नहीं सुना जा रहा है?
मैं हैरान हूँ आपके इस सवाल से। सवाल यह पैदा होता है कि बीजेपी के लीडरान की बात मानने की बात आई कहाँ से? एक गवर्नमेंट ने एक फैसला किया, उस फैसले में आया कि चौकीदार और नंबरदार जो हैं गांव के जो हैं वो बदले जाएं। बुरा फैसला नहीं। हाँ, प्रोसेस गलत है, क्योंकि जल्दबाजी में और तेजी में हो सकता है कि कुछ अच्छे लोग रह गए हों जो आने चाहिए और कुछ नाम ऐसे आ गए हों जो अच्छे नहीं हैं, क्योंकि चौकीदार और नंबरदार एक ऐसी पोस्ट है जिस पोस्ट के ऊपर गांव के हर गरीब अमीर आदमी ने जाना है। इसलिए चौकीदार और नंबरदार एक अच्छा इंसान होना चाहिए, सबसे बड़ी बात है कि उसके घर में पढ़ा लिखा भी होना चाहिए और उससे ऊपर एक अच्छा इंसान होना चाहिए, उसके अंदर एक दिल अच्छा होना चाहिए कि वो समझ सके कि मेरे दरबार पे कोई आया है, मेरे घर पे कोई आया है, तो मुझे उसको दो घंटे इंतज़ार नहीं करवाना है, उसको चक्कर नहीं लगवाने हैं।
और पढ़ा लिखा भी होना चाहिए।
जो नंबरदार और चौकीदार होने के नाते मुझे लोगों को पुलिस और थानों के चक्कर नहीं निकलवाने लगाने हैं, अलबत्ता पुलिस और थानों के चक्करों से बाहर निकलवाना है, ये एक बड़ा काम है। इसलिए उनकी जो चयन है, उनकी सिलेक्शन ठीक होनी चाहिए, ये बिल्कुल ठीक बात है। और जहाँ तक आपने ये कहा कि भारतीय जनता पार्टी के लोग मजबूर हैं, ऐसा नहीं है, ऐसा नहीं है। मैं भारतीय जनता पार्टी का नेता हूँ, मेरे पास आप आ गए, Vibodh जी ये चार गांव हैं, ये लोग ठीक नहीं आए हैं, एक बार ऑफिसर से बात करो।
दफ्तरों के बाहर देख
तो मुझे पॉलिटिकल रिप्रेजेंटेटिव होने के नाते पहले तो वेरीफाई करना है कि वो आप मुझसे बात ठीक कर रहे हो कि नहीं कर रहे, वो लोगों को कोई पर्सनल राइवलरी तो नहीं आपके साथ। और अगर मुझे लगता है कि वो लोग वाकई ठीक नहीं है तो मैं उसको लेकर डिप्टी कमिश्नर को फ़ोन करता हूँ, उनको कहता हूँ कि भाई इसमें एक बार रीथिंक करें, इसे आप देखें, इसमें बुरा क्या है, इसमें मजबूरी वाली कौन सी बात हो गई, इसमें ये कहाँ हो गया कि बीजेपी के लोग इस समय बड़े मजबूर हो गए हैं और उनकी सुनवाई नहीं है।
चक्कर लगाने पड़ते हैं सर, चक्कर लगाने पड़ते हैं।
नहीं, मेरी बात नहीं समझे आप।
मैं समझ गया सर,
आप आप ऑफिसर हैं तो आपके पास ही लोग आएंगे ना। बीजेपी एक पॉलिटिकल पार्टी है ना, लोगों से जुड़ी हुई पार्टी है ना, आपको और कोई नज़र नहीं ना आया आज भी? आज भी आपको और किसी पॉलिटिकल पार्टी का आदमी लोगों के साथ जाता हुआ नज़र नहीं ना आया। इसे एक बात तो मान के चलो, नहीं, बात वो नहीं है, बात सत्ता की या ना सत्ता की नहीं है, बात यह है कि क्या आप लोगों के साथ खड़े होते हो कि नहीं होते हो।
क्योंकि सत्ता में है ना, क्योंकि
आज भी आपने ये साबित किया है अपने ये सवाल पूछ के कि आज भी लोगों के साथ भारतीय जनता पार्टी के लोग ही खड़े हुए हैं, जबकि ये काम अपोजिशन के लोगों का था।
सर अगर जम्मू कश्मीर की बात करें, आखिरी सवाल रहेगा, और अगर ये सवाल करें भी ना तो मुझे लगता है कि एक सफ़ा सहाफ़त के लिए भी एक बड़ा सवाल है, क्योंकि जम्मू कश्मीर में और बिलखसूस जम्मू कश्मीर के पीर पंचाल के लोगों के लिए जो पुरानी सदियों से मांग चल रही थी और जिसको आपने भी खून के कतरे से खून का कतरा निकाल के उस मुहिम को आगाज़ जो है वो किया था, वो थी जम्मू कश्मीर के पहाड़ी तबका के लोग जो पहाड़ी तबका से तल्लक रखते थे। आज उनका बिल मेंबर पार्लियामेंट जो पार्लियामेंट हाउस में जो है वो लाया जा रहा है और उसके बाद किस तरह की खुशी पाई जा रही है उसके ऊपर क्या कहना चाहिए?
देखिए, सवाल ये पैदा होता है कि एक राजनेता, एक पॉलिटिकल आदमी के लिए एक बड़ी खुशी की बात होती है कि किसी मूवमेंट का अगर वो हिस्सा बने हैं और उस मूवमेंट में कामयाबी हो रही है तो उस राजनेता के लिए ये खुशी की बात होती है। पहाड़ी कबीले के लोगों के साथ जो ज़्यादती चल रही थी, ज़्यादती शब्द मैं इसलिए इस्तेमाल करता हूँ, मैं आपको बता दूँ कि 1989 में जो रिकमेंडेशन, पहली रिकमेंडेशन गई स्टेट से सेंट्रल गवर्नमेंट को, और उस रिकमेंडेशन में जो हुआ वो उसमें ये जो कौमें भेजी गई कि जिनको एसटी का दर्जा मिलना चाहिए, उन कौमों में पहाड़ी कबीले के लोगों की लिस्ट नंबर एक पर थी। परंतु पॉलिटिकल माइलेज कहें, पहाड़ी कबीले के लोगों की जो लोग जिन पॉलिटिकल पार्टीज़ के साथ जुड़े हुए थे, उन पॉलिटिकल पार्टीज़ के लीडरों की नाकामयाबी समझें या उनकी एक किस्म का पहाड़ी कबीले के लोगों के पीठ के ऊपर छुरा गोंपना समझें, वो रह गया, ड्रॉप हो गया। उसके बाद पहाड़ी कबीले के लोगों ने एक लड़ाई लड़ी। यहाँ यहाँ पर उन लोगों ने, हमारे सीनियर लोगों ने, यहाँ पर जो लोग थे, जिन नहीं, जिन लोगों ने एक लड़ाई लड़ी, उसमें उन्होंने यहाँ पहाड़ी हॉस्टल बनवाए, यहाँ पर पहाड़ी बच्चों को भी स्कॉलरशिप मिलना शुरू हुआ, यहाँ पहाड़ी बोर्ड बने और ये लड़ाई चलती गई।
आप भी सरे फहरिस्त रहे।
लेकिन बीच में एक समय ऐसा आया कि मानो अब हमें एसटी नहीं मिलेगा। एक आ गया कि लोगों को लगा कि ये डेड हो चुकी है, ये अब फाइल मर चुकी है, अब नहीं हो सकता। हमने उस मरी हुई फाइल को जिंदा किया, नए सिरे से एक लड़ाई खड़ी की, नए सिरे से एक लड़ाई लड़ी, लेकिन हमने पॉलिटिकल माइलेज के लिए लड़ाई नहीं लड़ी। एक मिशन समझकर, एक कौम के लोगों के जिनके साथ ज़्यादती हो रही थी, वो हमारे पास आते थे, हम उस लड़ाई को लड़ते थे और एक रेगुलर फाइट लड़ी और आज वो मुकाम पर पहुंचने वाली है। पंद्रह अगस्त बीस सौ उन्नीस को माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र भाई मोदी जी ने लाल किले से ये बात बोली थी कि जम्मू कश्मीर के अंदर रहने वाले पहाड़ी कबीले के बहनों और भाइयों की तकलीफ़ और दुख मुझे पता है और वो दुख दूर होगा। उसी समय हम ये मान के, क्योंकि माननीय प्रधानमंत्री जी ने लाल किले से बोला, इसका मतलब ये था कि दुख दूर होना है। उसके बाद माननीय गृह मंत्री अमित शाह जी ने जम्मू आए और जम्मू की रैली में उन्होंने कहा कि अगला चीफ मिनिस्टर पहाड़ी कबीले का हो सकता है। और उन्होंने ये कहा, जब डेपुटेशन मिला उन्होंने कहा ये मेरी कमिटमेंट है, मैं पूरी करूंगा।
लेकिन इस दौरान सर बात करें तो जम्मू कश्मीर के कुछ कम्युनिटीज़ की तरफ से तनकीद भी देखने को मिल रही थी, तो क्या इस सफ़र में डर नहीं लगा?
देखिए, सवाल ये पैदा होता है कि जब आप किसी काम को हाथ में लेते हैं, जब कोई काम आपको करना है, तो आपको विरोध तो सहना पड़ेगा, विरोध सहना पड़ेगा। लेकिन मैं आपको एक बात बताऊं कि रजौरी पुंछ में है दो ही बड़ी कौमें, गुज्जर बकरवाल और पहाड़ी कबीले के लोग। हमने गुज्जर बकरवाल समाज के लोगों की भी लड़ाई लड़ी। अगर आज भी आप नेट में जाकर कहीं वो उसको गूगल को दबाएंगे तो आपको प्रेस नोट आएंगे। हमने यहाँ पर रजौरी पुंछ यूनाइटेड फ्रंट बनाया। जिस समय इंटर डिस्ट्रिक्ट रिक्रूटमेंट बैन की नेशनल कॉन्फ्रेंस गवर्नमेंट ने और कांग्रेस गवर्नमेंट ने, हमने यहाँ लड़ाई लड़ी, रजौरी पुंछ यूनाइटेड फ्रंट बनाया और हमने कहा कि ये गुज्जर बकरवाल समाज के बच्चों को बाकी जिलों के अंदर जहाँ पर वो नहीं है, ये बैन करके आप उनका राइट खा रहे हो। और आप यकीन करेंगे कि जम्मू के अंदर मेरे अपने सीनियर लोग थे पार्टी के, उन्होंने मेरी स्टेटमेंट देखकर मेरे से उन्होंने मतलब झगड़ा किया। उन्होंने कहा कि आप क्या चाहते हो कि वो लोग हमारे, मैंने कहा भाई उनका राइट है, लेकिन ये कश्मीर सेंट्रिक पॉलिटिकल पार्टीज ने उनका राइट मतलब खाया और हमने रजौरी पुंछ यूनाइटेड फ्रंट बन बनाकर उस लड़ाई को लड़ा। अल्टीमेटली उनको इंसाफ भारतीय जनता पार्टी द्वारा ही मिला और पॉलिटिकल रिजर्वेशन मिली, फॉरेस्ट प्रोटेक्शन राइट मिले और इंटर डिस्ट्रिक्ट रिक्रूटमेंट बैन हुई। जब हटी और इंटर डिस्ट्रिक्ट रिक्रूटमेंट बैन हटने से अब बताओ जिन जिलों में हमारे गुज्जर बकरवाल समाज के लोग नहीं हैं, अब वहाँ भर्ती हो रही है, कितना बड़ा लाभ है। इसलिए मेरा आपने जो सवाल पूछा था कि जब आप किसी के इंसाफ के लिए लड़ाई लड़ते हैं तो विरोध तो सहना पड़ेगा, लेकिन क्या होता है कि विरोध टेम्परेरी होता है। जिस दिन ये चीज़ अनाउंस हो जाएगी, आप देखिए जब ये पिछले दो तीन साल के अगर आप सीरीज ऑफ इवेंट्स देखेंगे, बड़ा विरोध हुआ, विरोध बढ़ा भी, विरोध को काफ़ी हद तक गया भी, आज वो विरोध 20 परसेंट दस परसेंट पे आ गया है। सवाल जो होता है कि जिस वक्त सबके साथ इंसाफ हो जाएगा, लड़ाई जब खत्म हो जाएगी तो कोई विरोध नहीं रहेगा।
जम्मू कश्मीर में इंतखाबात को लेकर भी लोगों की मांग है, क्या इसके ऊपर भी तैयारियां हैं या नहीं?
देखिए, ये इलेक्शन कमीशन का काम है, है ना, ये भारतीय जनता पार्टी का काम नहीं है, ये केंद्र सरकार का काम नहीं है।
इलेक्शन कमिश्नर का कहना है कि वज़ीर दाखिला इजाज़त देंगे तब, क्योंकि
बकौल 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 पार्टी लीडर होने के नाते हम तैयार हैं, हम तैयार हैं। पार्टी, भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ता ज़मीनी सतह पे काम कर रहे हैं, पोलिंग बूथ पे काम कर रहे हैं, मंडलों के अंदर काम कर रहे हैं। भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ता माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र भाई मोदी जी की योजनाओं को पोलिंग बूथ तक ले जा रहे हैं। हम पूरे तरीके से तैयार हैं। जब भी इलेक्शन होंगे, जब भी इलेक्शन का बिगुल बजेगा और भारतीय जनता पार्टी के लोग इस बार 50 प्लस करके सरकार बनाएंगे और चीफ मिनिस्टर भारतीय जनता पार्टी के बनेंगे।
आप मानते हैं यानी कि पॉलिटिकल सरकार होना बहुत ज़रूरी है।
नहीं, होनी चाहिए, ज़रूरी है।
बहुत बहुत शुक्रिया। ये थे हमारे साथ फार्मर एमएलसी जनाब एडवोकेट Vibodh Gupta साहब, जिनके साथ तफसीली बातचीत, सवालात भी हुए, जवाबात भी जो है वो आपने देखे, क्योंकि जो लोग सत्ता में होंगे सवाल उन्हीं से बनता है। और जम्मू कश्मीर के सरकारी अराजी को लेकर जो लोगों की तरफ से परेशानी थी, उस पर वज़ीर दाखिला अमित शाह की तरफ से भी
वाज़ेह जो है वो हदायत भी दी गई है, लेफ्टिनेंट गवर्नर की तरफ से भी जो है वो वजाहत की गई है और वहीं भारतीय जनता पार्टी के लीडरान का जो जवाब देना था उनकी तरफ से भी कहा गया है कि गरीब के साथ कोई भी छेड़छाड़ नहीं की जाएगी, लेकिन जिन लोगों ने घोटाले किए, जिन लोगों ने ज़मीनें हड़पी, उनको बख्शा भी नहीं जाएगा।